Hello friends, आज का हमारी इस वीडियो का बहुत ही अच्छा सा टॉपिक है, जो आप सोच भी नहीं सकते, कि how can we achieve what we want, हम वो कैसे पासकते हैं जो हमें चाहिए, तो अब हमें जैसे कि कुछ चाहिए, जिसके पर हमारा कोई हक नहीं बनता, अता कि वो हमारा है नहीं लेकिन हम पासकते ह क्याथ मेहनत करकर, तो महनत कैसे करें, तो देखो जैसे कि हमें teacher बनना है, तो हम पहले महनत करनी पड़़े कि ये, आप साइड इमेरे सुड़ी, देख लाए उझे, सुड़ी का मताब image, अब ये देख़ए, आप सुडरी के नीचे लिखहाऊगा, मताब देखिए आप नी करेंगे और आगे चल के पीछर बनेंगे फिर समझें उपर देखें इससे लगा उपर रिखाऊगा गूट बैटर बैस्ट और एक्सिलेंट तो फिर हमें क्या करना है वह एक्सिलेंट तब पहुशने के लिए नीचे देखिए प्रैक्टिस में हमारा प्रैक्टिस है जो आप प्रैक्टिस करोगे तो गूट, बैटर, बैस्ट, एक्सिलेंट और फिर उसके हाद आप स्कॉलर हो जाओगे वो चीज में आप इक्तम एक्सिलेंट टीचर से स्कॉलर टीचर से मतलब टीचर बन जाओगे समझें कि आप जो भी करना है उसके लिए प्रैक्टिस में आपके अगर आप शुरी चड़ोगे, मतलब कि आप एकी बार में तो सीठे लास्ट पर शुरी पर चड़ोगे, सबसे टॉप पर हो, आज तो कोई नहीं चड़ पाया, तो फिर हमें क्या करना है, शुरू से ही शुरू करना होगा, हर पीछे शुरू से ही शुरू किया है, और आप ज कि वो धान नहीं दे रहें, कि वो क्या कर रहें, तो हमें क्या करना है, कि जैसे कि आप अंदर परफिक्शन्स लाती जाने, आप प्रेक्टिस करोगे, परफिक्शन्स आएंगे, आप अगर दूसरे को अगर एकी बात रोज बताओगे, एकी तरीके से तो नहीं, आप जैसे वह अगर एक नहीं तो दूसरे से या फे दूसरे नहीं तीसरे तरीके से जो इस्टूरेंट है आपका वो समझ जाए तो इसी तरह आपको जो भी आपके लाइश से बनना होगा उसके लिए आपको ऐसी स्यूरियां चरनी पड़ेंगे जब आप शूरियां चरते जाओगे तब आपका वो पाशिबड हो सकता है कि आप पाओ लेकिन ये नहीं कि तुरंट आप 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 पाँ जाओगे मिल लगा ये फिक्स रहेगा तो ठेग कि एगर आप शूरिया चरो थे तो आपको चर ने अगर आप चटोगे, में टॉप पर तो वही है ना, जिसे आपको तीचर बना तो आप टॉप पर अगर सिर्य चर्णा चालू कर दियो, तो टॉप पर ही आप कहुँच होगे, ऐसा तो है निकी उपड़ चटते जाओगे, अपने आप अचान से नीचे गिर जाओगे, ऐसा त सिलेंट लेवल, एक स्कॉलर लेवल पर जाने के लिए आपके प्रक्रिश उतनी टॉफ बनानी होगे, हर दिन कुछ नयात होना चाहिए, हर दिन अगर पुराना ही रात आपको सीखने को कुछ नहीं मिलेगा, और तीचर की लाइफ में यही रहता है सीखना, या फिर आप ज वीडियो का में यही टॉपिक था, आशा करता हो कि वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी, मैंने अपना बेस ट्राय किया है, आपको यह समझाने के लिए कि हम कैसे कुछ भी पा सकते हैं, यह नहीं है कि आपको गोल्ड मैडर मिल जाएगा तुरंती, गोल्ड मैडर क अबन का हैं, तो वो उठा भी नहीं पाएंगी, उसे मतलब विला भी नहीं पाते हैं कभी कभी, जो मतलब वो जो भी हाथ मुम बलुलोग मतलब रहता है, जो भी युथाने माला, तो हमें क्या करना है? जैसलिकि अगर वो उसकी पीछे बहुत मेहनत है, शुरू-सुर्मि पिशाद वो भी न उठाया पाता हो, घिला भी नहीं पाता हो, जो उसके हाद में पुरा रहता है, आई रेंड का, लेकिन वो जब प्रैक्टिस करते गया, तो वो पुरा उठाने भी लगा, और 10-20 ताइम पुरा अप एंडाउन भी करने लगा, तो ऐसे ही वो प्रैक्टिस क किया, तो कोई भी चीज जो भी हमारे लाइस में है, अगर जिम में मालो कि अब उस ने गोल्ड मैडल पाया और आपने मैडल नहीं पा क्यों, तो कि आपने प्रैक्टिस नहीं किया, अभी आप नहीं स्टूरेंट थे, जब आप प्रैक्टिस करोगे, तब आप गुरो नहीं किया, वो प्रैक्टिस किया मतलब जिम का बोई, तब वो पाया है, वो जो पाया होगा, लेकिन अभी हमने प्रैक्टिस नहीं किया, बस हम उसके कि तुरंट इसके ऐसा बन जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता.